हाय फ्रेंड्स, देखिए आज का हमारा बुनाई डिज़ाइन जो है वो बहुत ही आसान है और इसमें हमें जो फंदे लेने हैं दस दस के मल्टीपल में लेने हैं और नौ फंदे extra, multiple of ten plus nine. यहाँ पे मैंने उन्नीस फंदे लिए हैं और रो वन हमारी जो है राइट साइड से स्टार्ट होगी, पहली सिलाई सीधी तरफ से, और इसमें हम इन सारे फंदों को सीधा बुन लेंगे, निट ऑल। तो ये पहली सिलाई जो है पूरी की पूरी सीधी बुनी जाएगी, ये सारे फंदे सीधे बुन लेते हैं। तो फर्स्ट रो पूरी सीधी बुन ली, सेकंड रो पूरी की पूरी हमने उल्टी बुन लेनी है, पर्ल ऑल। तो ये दूसरी सिलाई है जिसे हम पूरा का पूरा उल्टा बुनकर ये भी कंप्लीट कर लेंगे। तो अब तीसरी सिलाई थर्ड रो फिर से सारे फंदे सीधे बुन लेंगे, निट ऑल। तो फिर हम ये पूरी की पूरी रो सीधी और नेक्स्ट रो उल्टी बुन लेंगे, purl all in next row. तो तीसरी और चौथी सिलाई सीधी और उल्टी बुन लेते हैं। तो फ्रेंड्स चार सिलाई हमारी जो है स्टॉकिनेट स्टिच से बन गई है। अब फिफ्थ रो पांचवी सिलाई, ध्यान से देखिएगा इसे। पहले फंदे को स्लिप किया, अब हम पहले एक फंदा सीधा बुनेंगे, इसके बाद हमारा पैटर्न रिपीट स्टार्ट होगा जिसमें एक फंदा ये सीधा आएगा। फिर अगले जो ये दो फंदे हैं, जो दूसरा फंदा है इसके नीचे फोर्थ रो, यानी कि जो फर्स्ट रो हमने बनाई थी एक दो तीन चार, चार सिलाई नीचे से हमने एक लूप निकालना है इस तरह से, ढीला रखेंगे इसे। अब आगे के चार फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे बुने। अब फिर से हमने इसी पॉइंट में से एक और लूप निकालना है इस तरह से, ये देखिए। तो ये दो लूप्स निकालिए, बीच में हमारे चार फंदे हैं। अब हम छह फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः। तो ये दस के मल्टीपल में चलता जाएगा। चार फंदे ये हैं जिनके आगे और पीछे लूप निकाला, छः फंदे गैप के लिए बुनते जाएंगे, पूरी रो में करते जाएंगे। फिर देखिए जब ये दस फंदे कंप्लीट करने का फिर से हमने एक दो, जो दूसरा फंदा है उसमें जो बॉटम रो है पैटर्न की पहली सिलाई, वहाँ से लूप निकाला, चार फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन चार, फिर से लूप निकालेंगे ऐसे। इसके बाद फिर से हमने ये जो गैप के छह फंदे हैं ये सीधे बुनने हैं, फिर लूप निकालेंगे चार फंदे, फिर छह फंदे। तो ये दस फंदे बार बार रिपीट करते जाएंगे। लास्ट में जब हम ये लूप निकाल लेंगे तो हमारे दो ही फंदे रहेंगे जिन्हें हम सीधा बुन लेंगे ऐसे। तो ये हमारी फिफ्थ रो ऐसे कंप्लीट हुई। अब देखिए सिक्स रो छठी सिलाई, पहले फंदे को पर्ल वाइज स्लिप किया, रॉन्ग साइड है ऐसे। अब एक फंदा उल्टा बुनेंगे और ये देखिए, ये जो हमने लूप निकाला था इसे इस फंदे के साथ ऐसे दो का एक करते हुए उल्टा बुन देंगे। अब बीच के तीन फंदे उल्टे आएंगे, एक, दो, तीन। फिर ये वाला लूप जो है इसे अगले फंदे के साथ ऐसे दो का एक करके बुन देंगे उल्टा। तो हमने लूप्स को फंदों के साथ बुनकर जो है कंप्लीट किया। अब बीच के हमारे पांच फंदे उल्टे आएंगे, पर्ल फाइव, पांच फंदे उल्टे बुनने के बाद अब ये लूप है हमारा, ये देखिए, तो इसे हम इस फंदे के साथ उल्टा बुनेंगे ऐसे दो का एक करते हुए। फिर बीच के तीन फंदे उल्टे, फिर से दो फंदों का एक करेंगे। ये देखिए ये लूप और ये अगला फंदा, इन दो का उल्टा बुनते हुए एक, फिर पांच फंदे उल्टे, फिर से हमने दो का एक, तीन उल्टे, दो का एक करना है, फिर पांच फंदे उल्टे, ऐसे बुनते जाना है। लास्ट में जब हम ये दो का एक करेंगे उसके बाद दो ही फंदे बचेंगे जिन्हें हम उल्टा बुन लेंगे। तो सिक्स रो, छठी सिलाई हमारी ऐसे कंप्लीट हुई। अब सेवेंथ रो बहुत इंटरेस्टिंग है, ध्यान से देखिए। पहले फंदे को स्लिप किया, अब ये फंदा भी सीधा बुना जाएगा और ये आगे के दो फंदे जो है <clears throat> इन्हें भी सीधा बुन लेंगे। अब ये जो बीच वाला फंदा है देखिए, जिसके जो है पॉइंट हमने यहाँ से लूप्स निकाले थे, ये बीच वाला फंदा, इस बीच वाले फंदे से काउंट करेंगे एक, दो, तीन, चार। जो ये फोर्थ रो है यहाँ से एक लूप निकालेंगे ऐसे, फिर इसके ऊपर वाली रो से एक लूप और निकालेंगे, फिर उससे ऊपर वाली रो से एक लूप और निकालेंगे और उससे ऊपर वाली रो से एक लूप और निकालेंगे। तो हमने ऐसे चार लूप्स निकाल लिए, फोर लूप्स। और फिर इस फंदे को सीधा तो बुनेंगे और ये जो हमने लूप्स निकाले थे इनको हम एक एक करके जो है इसके ऊपर से पास करते जाएंगे, ऐसे गिराते जाएंगे। तो ये हमने चारों लूप्स को इसके ऊपर से गिरा दिया। अब हमारे दो फंदे ये सीधे आएंगे, अब बीच के जो पांच फंदे थे वो भी सीधे आएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, और फिर ये अगले दो फंदे भी सीधे आ जाएंगे, यानी कि नौ फंदे हमारे सीधे आ गए। अब फिर से हमने यहाँ से ऐसे ही लूप्स निकालने हैं चार, एक, फिर दो, फिर तीन और ये चार लूप्स निकाले। फिर इस फंदे को सीधा बुन देंगे और जो ये लूप्स निकाले थे इन्हें एक एक करके ऊपर से पास करते जाएंगे ऐसे।
फिर अगले दो फंदे भी सीधे आएँगे और उसके बाद पाँच फंदे गैप के सीधे आएँगे, फिर ये दो फंदे जो आगे के वो सीधे आएँगे और उसके बाद फिर से हमने ऐसे चार लूप्स निकालने हैं। तो ये हम जो है रिपीट करते हुए चलेंगे। लास्ट में हमारे सिर्फ दो फंदे बचेंगे जिन्हें हम सीधा बुन लेंगे। तो ये हमारी सातवीं सिलाई थी, सेवेंथ रो थी। एट्थ रो सारी की सारी हम उल्टी बुन लेंगे, पर्ल ऑल। तो ये पूरी रो पहले हम उल्टी बुन लेते हैं। तो आठवीं सिलाई उल्टी बुनने के बाद अब नौवीं सिलाई सारे फंदे सीधे बुनेंगे, knit all in ninth row. तो ये पूरी की पूरी रो पहले सीधी बुन लेते हैं। अब देखिए टेंथ रो दसवीं सिलाई सारे के सारे फंदे जो है वो उल्टे बुने जाएँगे, पर्ल ऑल। तो ये पूरी रो उल्टी बुन लेते हैं पहले। तो फ्रेंड्स अब देखिए हमारी ग्यारहवीं सिलाई इलेवेंथ रो, ध्यान से देखिएगा, एक फंदा स्लिप किया, सात फंदे सीधे बुने जाएँगे, एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात, सात फंदे सीधे बुने। अब जैसे हमने यहाँ पे किया था रो फिफ्थ में पांचवी सिलाई में देखिए एक दो, जो दूसरा फंदा है एक दो तीन चार, उसको हमने नीचे से काउंट करना है चौथी सिलाई, एक दो तीन चार, जो चौथा स्पेस है यहाँ से लूप निकालेंगे ऐसे, फिर चार फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन चार, फिर से इस पॉइंट में से एक लूप निकालेंगे ऐसे। और इसके बाद हमने छह फंदे सीधे बुनने हैं, जैसे फिफ्थ रो में किया था, बाकी वैसे ही चलेगा, छह फंदे सीधे, फिर यही वी बनाएँगे, फिर छह फंदे सीधे, फिर यही वी बनाएँगे, यानी कि चार फंदे बीच में और आगे और पीछे लूप। तो लास्ट में जब हम ये लूप बना लेंगे इस तरह से दो, उसके बाद हमारे सात फंदे बचेंगे जिन्हें हम सीधा बुन लेंगे। ये देखिए, तो ये सात फंदे हमने सीधे बुन लेने हैं। ऐसे हमारी इलेवेंथ रो कंप्लीट हुई। ट्वेल्थ रो बारहवीं सिलाई, एक फंदा स्लिप किया, छह फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः, और फिर दो फंदे एक साथ उल्टे बुनेंगे ऐसे, जो लूप है उसे बुन दिया हमने। फिर तीन फंदे बीच के उल्टे आ जाएँगे, एक दो तीन, फिर इस लूप को अगले फंदे के साथ दो का एक करते हुए उल्टा बुन देंगे। बीच के पांच फंदे उल्टे आएँगे, जैसे सिक्स रो में किया था, छठी सिलाई में किया था, पांच फंदे उल्टे। फिर से यही चीज हमने करनी है, यानी दो का एक, तीन उल्टे, दो का एक, ऐसे करते जाएँगे। लास्ट में हमारे ये दो ही फंदे बचेंगे, पांच उल्टे के बाद इन दो को भी हम उल्टा बुन लेंगे।
तो होप ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। हम उसी चीज़ को रिपीट कर रहे हैं, लेकिन आगे पीछे करके। अब फिर एक फंदा स्लिप किया, इस बार हमारे नौ फंदे सीधे आ जाएँगे। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और एक हमने जो एच स्टिच को स्लिप किया था, ये नौ। एच स्टिच के मिला के हमारे नौ फंदे सीधे आ गए, दो, चार, छः, आठ, एक, नौ। अब देखिए ये बीच का फंदा है, एक, दो, तीन, चार। फोर्थ रो काउंट करेंगे नीचे से, गिनेंगे चौथी सिलाई, एक लूप निकालेंगे, फिर से ऊपर में से एक लूप ऐसे, फिर उसके ऊपर से एक लूप, दो, फिर ये तीन और ये चार। चार लूप्स हमने निकाले, फिर इस फंदे को सीधा बुनने के बाद इन लूप्स को एक एक करके ऊपर से गिराते जाएँगे। फिर नौ फंदे हमारे सीधे आएँगे, फिर से हमने यही जो ये लूप्स बनाए ये बनाने हैं। फिर नौ फंदे सीधे, फिर ये लूप्स बना के ऐसे ही उतारते जाएँगे। तो पूरी रो में करने के बाद लास्ट में हमारे जो फंदे बचेंगे उन्हें हम सीधा बुन लेंगे ऐसे। और इस तरफ़ से ये सारी रो उल्टी बुनने के बाद फिर से दो सिलाई बुनेंगे और फिर हमने यहाँ से जो हमने यहाँ पे बनाया था ये भी, वो भी बनाना शुरू कर देना है। तो इन्हीं जो है, वैसे तो बारह सिलाइयों का पैटर्न है ये, हमने चौदह में इसलिए बनाया क्योंकि फाउंडेशन की दो रोज एक्स्ट्रा बनती है। तो ये फोर्टीन रोज चौदह सिलाइयों को जब हम बार बार रिपीट करते जाएँगे तो हमारा ये पैटर्न इस तरह से बनता जाएगा। देखिए बहुत ही खूबसूरत और आसान बुनाई डिज़ाइन है और बच्चों के प्रोजेक्ट्स में तो ये बहुत ही खूबसूरत लगता है। अगर आप देखिए छोटी बेबी का कार्डिगन बनाते हैं इसी तरह से इस पैटर्न को यूज़ करते हुए तो बहुत ही खूबसूरत ये लगने वाला है। और क्योंकि इसमें हमने ये लूप्स निकाले हैं तो थोड़ी सी वूल इसमें ज़्यादा यूज़ होती है। नॉर्मल से जैसे आपको जो है पंद्रह या बीस परसेंट ज़्यादा ऊन लेनी होगी। जैसे अगर सौ ग्राम ऊन में कुछ प्रोजेक्ट आप बनाते हैं तो इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए आपको 120 ग्राम तक ऊन जो है वो लेनी पड़ेगी। और इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं फिर एक और नई वीडियो के साथ। तब तक जुड़े रहिए चैनल से। Take care.